भारतीय किसान यूनियन के आह्वान पर पानीपत में भी किसानों ने जी टी रोड व स्टेट हाईवे जाम की चेतावनी दी है। पानीपत में किसान छह फरवरी को दोपहर बारह से तीन बजे तक नेशनल हाईवे जाम करेंगे। आपको बता दें कि पानीपत टोल प्लाजा पर हाईवे जाम करने पर किसानों में चर्चा हुई है। छह फरवरी के चक्का जाम के लिए किसान जिले भर में संपर्क कर रहे हैं। उधर चक्का जाम को लेकर पुलिस प्रशासन भी अलर्ट मोड पर है। इधर किसान नेताओं की आम जनता से भी सहयोग की अपील की जा रही है। बता दें कि कृषि कानूनों को लेकर हरियाणा दिल्ली बॉर्डर पर बीते दो माह से अधिक समय से धरना दे रहे किसान संयुक्त मोर्चा ने छह फरवरी को देश भर में नेशनल और स्टेट हाईवे जाम करने का ऐलान किया है। पानीपत के किसानों ने चक्का जाम की तैयारी शुरू कर दी है, जिसके लिए गांव-गांव किसानों से संपर्क किया जा रहा है। भारतीय किसान यूनियन के नेता ने बताया कि छह फरवरी को दोपहर बारह से तीन बजे तक नेशनल हाईवे के साथ जिले में अन्य जगह भी सड़कें जाम की जाएंगी। उन्होंने कहा कि आम जनता छह फरवरी को घर से ना निकलकर किसान आंदोलन में सहयोग कर सकती है। इस दौरान जिले भर की सड़कें जाम रहेंगी, इससे बचने के लिए अपने घर पर ही रहे। वहीं किसानों ने इमरजेंसी सेवाओं को नहीं रोकने की बात भी कही है। पानीपत से प्रवीण भारद्वाज की रिपोर्ट।
सर, कल चक्का जाम की किस प्रकार की तैयारी है पानीपत में?
ऐसा है, चक्का जाम की आपको मालूम ही है, इसका जो आज से चार पाँच दिन पहले ऐलान हो चुका है। हमारे जो ए, सीनियर लीडर हैं जो दिल्ली में बैठे हैं, उनके आदेश अनुसार बारह से तीन बजे तक कल चक्का जाम रहेगा। और चक्का जाम के लिए हमारे को जो लोकल पब्लिक है, हिंदुस्तान की पब्लिक है, उनकी पूरी सपोर्ट है। वो ये कह रहे हैं कि हम इसमें आपको सपोर्ट करेंगे, तो हमारे को इतना कोई कष्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो खुद ब खुद ही जो है लोग हमारा साथ दे के हमारे साथ खड़े होंगे।
पानीपत में कितने जगह चक्का जाम करोगे और किस समय तक रहे?
पानीपत में मेन तो यही है, हाईवे के ऊपर ही रहेगा, तो बाकी एक दो सेंटर और हैं, जो भी होंगे वो आपको कल पता लग जाएगा या आज शाम तक पता लग जाएगा।
तो पब्लिक का पूरा समर्थन।
पब्लिक का पूरा समर्थन है जी हमारे को, पब्लिक ने हमारे को आश्वासन दिया है जी हम आपके साथ हैं।
कल तीन घंटे रखोगे चक्का जाम या समय बढ़ भी सकता है?
नहीं, तीन घंटे जो देखो ऊपर से आदेश है हम उसी का पालन करेंगे। हम ये नहीं चाहते किसी को नुकसान हो या कुछ हो, जो भी ऊपर से आदेश है हम उसी को फॉलो करते हुए उनके निर्देशानुसार ही चलेंगे।
सर, नाम हो गया।
हरबिंदर सिंह संधू, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, किसान यूनियन।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.